हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों, आज की इस वीडियो में हम क्लास फर्स्ट के सब्जेक्ट इंग्लिश के वीक नंबर 11 की वर्कशीट को सॉल्व करेंगे, जो कि ईडीएमसी के द्वारा दी गई है। बच्चों, आपकी इस वर्कशीट का टॉपिक है chapter 11, if I were an apple, यदि मैं एक सेब होता। बच्चों, ये आपके चैप्टर का नेम है। तो शुरू करते हैं। We see so many fruits around us, हम अपने चारों तरफ बहुत से फल देखते हैं। They have different colours, उनके अलग रंग होते हैं, टेस्ट, उनका अलग स्वाद होता है, एंड साइज, और वो अलग आकार के होते हैं। Write, draw and colour your favourite fruit below. बच्चों, यहाँ पर आपको अपने फेवरेट यानी कि पसंदीदा फल को ड्रॉ करना है और उसका नाम लिखना है और उसमें सुंदर से रंग भरने हैं। तो बच्चों, जैसे कि यहाँ पर स्पेस दिया गया है, आप यहाँ पर अपना पसंदीदा फल है उसे ड्रॉ करेंगे, उसका नाम लिखेंगे, इसका साइज़ कितना है। बच्चों, जैसे कि मेरा फेवरेट फ्रूट है मैंगो, तो बच्चों यहाँ पर मैंगो की पिक्चर ड्रॉ करनी है, नेम लिखना है मैंगो, कलर कैसा है इसका येलो, साइज कितना है मीडियम, टेस्ट कैसा है स्वीट यानी कि मीठा है। Now next is trees are very important for us, पेड़ हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। They give us many things, वे हमें बहुत सारी चीज़ें देते हैं। We should save them, हमें उन्हें बचाना चाहिए। Tell me what we should do और not to do with trees, हमें पेड़ों के साथ क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए ये बताना है। Put right और cross in the boxes below. अब बच्चों, सही के लिए सही का निशान लगाना है और क्या नहीं करना चाहिए उसके लिए क्रॉस का निशान लगाना है बॉक्स में। तो बच्चों, हमें ट्रीज में पानी देना चाहिए, सही बात है। हमें ट्रीज को कट करना चाहिए, तो बच्चों ये गलत है, यहाँ पर क्रॉस का निशान लगाएंगे। बच्चों, हमें फूलों को तोड़ना चाहिए, तो बच्चों ये भी गलत है, यहाँ पर क्रॉस का निशान लगाएंगे। हमें पेड़ लगाने चाहिए, तो बच्चों हाँ ये बात सही है। Next is what would you do if you were a, आप क्या करते यदि आप क्या होते। If I were a kite, यदि मैं एक पतंग होता, I would walk और फ्लाई, तो मैं क्या करता, उड़ता, फ्लाई करता। If I were a monkey, यदि मैं एक बंदर होता, I would jump और स्विम, तो मैं तैरता या फिर जंप करता, तो जंप करता यानी उछल कूद करता। If I were a doll, यदि मैं एक गुड़िया होती, I would dance और फाइट, तो मैं क्या करती, डांस करती या फाइट करती, तो मैं क्या करती, डांस करती। Next is if I were a flower, यदि मैं एक फूल होती, I would cry और स्माइल, तो मैं क्या करती, मैं स्माइल करती। Now trees are very useful, पेड़ हमारे लिए बहुत ही लाभदायक हैं, यूजफुल हैं। They give us many things, वे हमें बहुत सारी चीज़ें देते हैं, लाइक एयर, हवा देते हैं, शेड, छाया देते हैं, etcetera. Circle the things we get from trees. अब बच्चों यहाँ पर उन चीज़ों पर हमें सर्कल करना है जो हमें पेड़ों से मिलती हैं। तो बच्चों यहाँ पर देखो पेड़ों से हमें क्या क्या मिलता है, लीव्स मिलती हैं, फर्नीचर के लिए लकड़ी मिलती है। यहाँ पर बच्चों ये सेब है, ये बनाना है, ये बच्चों फ्लावर है, ये वेजिटेबल्स हैं, बच्चों पेयर है, पेंसिल भी लकड़ी के द्वारा बनती है। बच्चों मैच बॉक्स हमारी किसके द्वारा बनती है? लकड़ी से बनती है। बच्चों हमें मेडिसिन्स भी पेड़ों से मिलती हैं। बच्चों ग्रेप्स भी हमें ट्रीज से मिलते हैं। ये है लॉग लकड़ी का, ये भी हमें कहाँ से मिलती है लकड़ी? पेड़ों से। बच्चे ये पेपर है, ये भी ट्रीज से मिलता है हमें, लकड़ी के द्वारा बनाया जाता है। बच्चों बुक भी, ये बच्चों बैट है लकड़ी का, ये भी किससे बनता है? पेड़ों के द्वारा दी गई लकड़ी से ही बनता है। तो ये सभी अधिकतर जो चीज़ें हैं बच्चों किससे प्राप्त होती हैं हमें? ये हमें पेड़ों से प्राप्त होती हैं। Now draw two more things we get from trees. बच्चों यहाँ पर आप दो थिंग्स और हमें ड्रॉ करनी है जो हमें पेड़ों से मिलती हैं। तो बच्चों पेड़ों से हमें कौन कौन सी चीज़ें मिलती हैं? एप्पल, बनाना, पियर, नाशपाती, ग्रेप्स और क्या मिलता है बच्चों? ऑरेंज। तो ये सभी चीज़ें हमें पेड़ों से मिलती हैं। बच्चों पेपर, दवाइयाँ, ये है बच्चों लकड़ी के लॉग, लट्ठे हैं, तो ये सभी हमें पेड़ों से मिलते हैं। तो आप भी इसी तरीके से टू टू थिंग्स की पिक्चर ड्रॉ करेंगे। क्वेश्चन फाइव है, there are many fruits in the market. बाजार में बहुत से फल होते हैं। Write correct names of the following fruits. सही फल के लिए सही नाम लिखना है एंड कलर देम, और उनमें कलर फिल करना है। तो बच्चों फर्स्ट पिक्चर में कौन सा फ्रूट है? ग्रेप्स, तो यहाँ पर ग्रेप्स लिखेंगे। ये कौन सा है बच्चों? एप्पल यानी कि सेब। नेक्स्ट पिक्चर में है मैंगो, आम, यहाँ पर मैंगो लिखेंगे। ये है बच्चों पाइनएप्पल, अनानास। ये है बच्चों पेयर यानी कि नाशपाती, यहाँ पेयर लिखेंगे। ये है बनाना, बनाना मीन्स होता है केला, यहाँ पर बनाना लिखेंगे। नेक्स्ट है पपाया, पपाया कहते हैं बच्चों पपीता को। नेक्स्ट है ऑरेंज, ऑरेंज मीन्स होता है संतरा, तो यहाँ पर ऑरेंज लिखेंगे। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.